कार्यक्रम के देखइया छत्तीसगढ़ के जम्मो किसान भाई बहिनी हो, तुहर मन के स्वागत है, जय जोहार है। इही माटी के, इही माटी के बंदन लगावो, इही ये भुइयां दाई संगी मोर, इही ये भुइयां दाई संगी मोर। प्यूरा प्यूरा दिखथे संगी, हरदी नाम बखानी जी, हरदी नाम बखानी। अरे कच्चा बेचावय पक्का बेचावय, अमित गुण के खानी जी, अमित गुण के खानी। अरे आवो देखबो हम मन संगी, अरे आवो देखबो हम मन संगी, एखर अजब कहानी। इही माटी के, इही माटी के बंदन लगावो, इही ये भुइयां दाई संगी मोर। हाँ संगवारी हो, तुमन जाना था कि जैसे ही हमारे कार्यक्रम शुरू होथे, माने किसान संगवारी मन बर एक नया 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 जानकारी हमन लेकर के तुम्हारे सामने उपस्थित होथन। आज हमन हा आप मन ला हरदी के ऐसे कौन से उत्तम तकनीक है जेकर से हम हरदी के खेती करबो तो हमन ला बहुत फायदा होही। तो एकरे बारे में आप ला हमन आज जानकारी देवैया हन संगवारी हो। तुमन जानत हो कि हरदी एक ऐसे चीज़ है जो कच्चा घलो बेचाथे, पक्का घलो बेचाथे, छाँव में घलो हो जाथे। और ये भी बात पक्का है कि हरदी के जो है ना वो निर्यात भारत से बाहर घलो होते संगी, हर घर में हरदी रही थे। तो हरदी के खेती जरूर निश्चित रूप से फायदा देवैया होही। और ये विषय के विशेषज्ञ के रूप में हमारे बीच में आज हमें डॉक्टर पूर्णेंद्र कुमार साहू जी, ओखरे से मिल करके हरदी के उत्पादन करे के जो उत्तम तकनीक है तेखरे जानकारी लेबो। ये जानकारी लेके पहली आओ एक छोटे से संदेश ले लेथन।
बटेर पालन के लिए जो आवास है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आवास जो है हमें एक पर्याप्त जगह पर उपलब्ध कराना ज़रूरी है। और आवास इस प्रकार से हो कि उसमें जो हवा है उसकी आवाजाही रहे, जिसके कारण किसी भी प्रकार का अंदर में जो ज़्यादा बीट करने से अमोनिया जो गैस है उसका फॉर्मेशन होता है उसे हम रोक पाए। और जो बटेर पालन है वो हम दो प्रकार से कर सकते हैं। एक तो पिंजरे में भी कर सकते हैं जिसे केज सिस्टम बोला जाता है, या दूसरा लीटर सिस्टम या बिछावन पद्धति। अभी आप ये जो देख रहे हैं ये बिछावन पद्धति है। इसमें जो चावल का, ये धान की जो कुट्टी है या गेहूं की कुट्टी है, किसी प्रकार की भी जो कुट्टी है उसे हम उपयोग कर सकते हैं।
संदेश के बाद आप मन के फिर से स्वागत है संगवारी हो। अब का है कि कोनो भी चीज़ ला बोना है तो ओखर बर आधार होना चाहिए और सब चीज़ के आधार है ये भुइयाँ और ये जलवायु संगी हो। तो हरदी बर कौन कौन प्रकार के जलवायु जरूरत है, हरदी बर खेत ला तैयार करे बर कतेक गहीर जोतेल पड़ी, मांदा बनायल पड़ी कि नहीं बनाए, काबर कि तुमन जानत हो कि हर चीज़ के उत्पादन के तैयारी खेत के अलग अलग होथे। धान बर अलग करथन, गेहूँ बर अलग करथन, तो हरदी बर हम अपन खेत ला कैसे तैयार करीन, आवा जानथन।
हल्दी की खेती के लिए छत्तीसगढ़ की जो जलवायु है बहुत ही उपयुक्त है। और जलवायु की अगर बात करें हल्दी की खेती के लिए तो ये नम और शुष्क जलवायु इसके लिए ज़रूरी होता है, जो कि छत्तीसगढ़ में आ, पाया जाता है। और जो है यहाँ की मृदा जो है मृदा जो है इसके लिए बलुई दोमट और मटियार दोमट जो मृदा है वो इसके लिए उपयुक्त मृदा होती है, जिसमें जल निकास का उचित प्रबंध हो और पोषक तत्व से भरे भरपूर हो। ऐसी मृदा जो है हल्दी की खेती के लिए काफ़ी उपयुक्त होती है। और थोड़ी अम्लीय मृदा अगर हो तो उसमें हल्दी की खेती और अच्छी की जा सकती है, जिसका पीएच मान पाँच दशमलव पाँच से छः दशमलव पाँच तक हो। ऐसा मृदा काफ़ी उपयुक्त होता है हल्दी की खेती के लिए। ज़मीन जो है हल्दी की खेती के लिए उपयुक्त मृदा जो है बलुई दोमट मिट्टी या मटियार दोमट मिट्टी इसके लिए उपयुक्त होती है। लेकिन अगर मेड़ों में भी किसान भाई हल्दी की खेती कर सकते हैं, अगर सिंचाई का उचित प्रबंध हो तो इसकी खेती आसानी से की जा सकती है। लेकिन उपयुक्त मृदा जो है बलुई दोमट मिट्टी या मटियार दोमट मिट्टी होती है, जिसका कि पीएच पाँच दशमलव पाँच से छः दशमलव पाँच के बीच हो और हल्की अम्लीय मृदा जो है इसकी खेती के लिए बहुत उपयुक्त होती है। और एक बात का किसान भाई ज़रूर ध्यान दें, क्योंकि हल्दी जो है भूमिगत ये फसल है, इसका जो प्रकंद है ये भूमि के नीचे होता है, तो इसके लिए जो मिट्टी है ये भुरभुरी होनी चाहिए। हाँ, जो है कठोर जो मृदा है इसके लिए नुकसानदायक होता है, इसलिए ध्यान रखें कि जब भी भूमि की तैयारी करें तो ये जो भुरभुरी रहे मिट्टी। भूमि की तैयारी के लिए सबसे पहले एम बी प्लाऊ जो होता है, मोडुअल प्लाऊ, पलटने वाला हल जिसको बोलते हैं, उससे जुताई करें ताकि जो गहरी जुताई हो जाए और ज़मीन में जो छुपे हुए जीव कारक हैं या फफूंदनाशी फफूंद हैं या कोई भी कीट हैं, वो आसानी से सूर्य के प्रकाश के संपर्क में आ जाएं और साथ ही साथ उसके बाद तीन से चार बार जो है कल्टीवेटर या देसी हल से जुताई करें। उसके बाद हर एक जुताई के बाद पाटा चलाना ज़रूरी है ताकि जो है नमी मिट्टी की संरक्षित रहे। और उसके बाद अगर ढेले दिख रहे हैं तो डिस्क हैरो का भी उपयोग किया जा सकता है। दो से तीन बार डिस्क हैरो चला दें, उसके बाद रोटावेटर अगर चलाते हैं तो मिट्टी भुरभुरी हो जाती है। तो इस तरह से जब मिट्टी जो है तैयार हो गया, उसके बाद किसान भाई हल्दी का जो है लगाने के लिए बेड बनाना चाहिए, क्योंकि इसका जो लगाना है इसको बेड में लगाया जाता है। तो भूमि की तैयारी के बाद किसान भाई बेड तैयार कर लें।
संगी हो, जब हमार खेत ह पूरा बढ़िया तैयार हो गए, खरपतवार निकल गए, मांदा बन गए, अब ओखर बाद डालना है का है ओमा बीजा। तो ये बात पक्का है कि हर चीज़ के बोए के बीजा के तरीका अलग होथे। उन्हारी ला हमन कुड़ी में बोथन त धान के हमन ह रोपा लगाथन। तो ये हरदी ला हम कैसे बोइन, सीधा बीजा लान के बोबो कि पौधा लान के बोबो, या ओखर जोन बीजा है तेन ला लाने के पहले कुछ उपचार करे बर पड़ही का, ये सब बात के पूरा जो बहुत जरूरी संगी हो। तो हरदी ला लगाए के हमार वैज्ञानिक तरीका का हो सकत है, आओ एल जान लेथन।
हल्दी की खेती के लिए सबसे ज़रूरी है कि इसके किस्म का चयन। तो छत्तीसगढ़ के लिए उपयुक्त जो है किस्म है, अनुशंसित किस्म, जिसमें कि रोमा है, सुरोमा है, सुगंधा, सुवर्णा, ये सारी जो किस्में हैं छत्तीसगढ़ के लिए बहुत ही उपयुक्त है और अनुशंसित है, जिसमें कि उत्पादन भी बहुत अच्छा आता है और साथ ही साथ में ये जो है 190 दिन और 250 दिन में तैयार हो जाती है ये सारी किस्में। अब आती है बात, हम बीज, हमने किस्म का चुनाव कर लिया, उसके बाद हमको बुआई करना है, क्योंकि हम हल्दी की बुआई करते हैं। तो बुआई करने के लिए जो हमने बेड तैयार किया है उसमें सबसे पहले अगर किसान भाई टपक सिंचाई का उपयोग कर रहे हैं तो बेड तैयार करने के बाद जो है लेटरल बिछा दें। उसके बाद जो है इसका, इसकी बुआई करना है। हमको कतार से कतार के जो दूरी है वो 30 से 40 सेंटीमीटर रखना है और पौधे से पौधे की जो बीच की दूरी है वो हमको 20 से 25 सेंटीमीटर रखना है। तो इस तरह से किसान भाई बुआई कर दें। और बुआई के लिए जो है उपयुक्त जो समय है वो वैसे क्योंकि ये बरसात की फसल है और मई जून जो है ये इसका उपयुक्त समय होता है, लेकिन किसान भाई इसको जुलाई अगस्त तक भी बुआई कर सकते हैं। अगर मई जून में अगर बुआई करते हैं तो इन जो फसल है वो हमारा आसानी से फरवरी तक हमको उपज इसकी प्राप्त हो जाती है। तो इस तरह से किसान भाई बुआई कर सकते हैं। लेकिन बुआई से के लिए एक बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हल्दी की फसल में जो है प्रकंद बेधक कीट लगने की जो समस्या है ये देखने को मिलता है। तो इसके लिए किसान भाई जब भी हल्दी की बुआई करना है उसके पहले जो है जो बीज है उसको सेरेशान या फिर कार्बेंडाजिम नामक दवा से तीन ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर उसमें उपचारित करके आधा घंटा छाँव में सुखा के उन बीजों का किसान भाई बुआई करें, तो आगे आने वाली जो कीट की समस्या है, रोग की समस्या है, उससे निजात पा सकते हैं।
संगी हो, एक बात पक्का है कि जहाँ जहाँ पानी तिहाँ तिहाँ जिनगानी, अब बिन पानी के नहीं है जिनगानी संगवारी हो। तो हरदी घलो पानी मांगथे, लेकिन पानी ह कैसे देना है कि सोझे नाली में डाल के दे देना है कि कौन विधि से देना है और कतका कतका मात्रा में देना है। संगे संग में हरदी के शुरुआत में पानी कतका लग जाही, बीच में कतका लगही, आखिरी में कतका लगही, एला जान लेबो तभे सही ढंग से ओकर हम पानी दे पाबो संगी हो। ओमा हमार पानी घलो बाँची और हमार पौधा घलो बढ़िया बाढ़ी। तो आओ जानी जल प्रबंधन हरदी में कैसे करे जाए।
हल्दी एक बहुत ही मतलब खाद और पानी की ज़रूरत होती है इस फसल को। तो खा जो है अगर किसान भाई टपक सिंचाई का उपयोग कर रहे हैं तो हर तीन दिन के अंतराल में पानी देना ज़रूरी है, सिंचाई करना। और अगर बरसात मतलब मौसम के हिसाब से किसान भाई इस चीज़ का फैसला करें कि हमको कब सिंचाई देना है। अगर बरसात का मौसम है तो किसान भाइयों को पानी देने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर बीच में अगर सूखा हो जाता है तो एक हफ्ते के अंतराल में या पंद्रह दिन के अंतराल में एक बार पानी दें। और जैसे गर्मी का समय है तो तीन से चार दिन के अंतराल में बिल्कुल हमको सिंचाई करना है, तब जाके इस, इसकी जो ग्रोथ है या वृद्धि है प्रकंद की वो अच्छी होगी और पौधा से हमको अच्छी उपज प्राप्त होगा।
तो संगी हो, अभी हमन देखत रहेन कि हमार खेत कैसे तैयार करे जाए हरदी भर और ओकर बीजा कौन कौन हो सकत है, कौन कौन से किस्म हुई एकरो चर्चा कर रहे हन और संग में पानी के प्रबंधन के हो गए। अभी एक छोटे संदेश लेथन, एक बाद में फिर चर्चा लागू बढ़ाबो।
मेरे साथ बोलो A B
A B.
अरे नादान, बच्चे को एबीसी सिखा रहा है। अरे काम धंधे की एबीसी तू कब सीखेगा? ये देख विज्ञापन। तेरे जैसे कृषि विज्ञान सीखे हुए युवाओं के लिए भारत सरकार के कृषि मंत्रालय ने एक योजना बनाई है, एसी एबीसी।
A C A B C
जी हाँ, ए सी ए बी सी यानी एग्री क्लिनिक्स और एग्री बिजनेस सेंटर। इसके तहत कृषि विज्ञान पढ़े युवाओं का चयन होने पर उन्हें मुफ्त ट्रेनिंग दी जाती है और हाँ, अपना कारोबार चलाने के लिए बैंक से लोन भी मिलता है। इसके साथ ही अगर युवा अपने इलाके के किसानों की खुशहाली के लिए उन्हें खेती बाड़ी व अपने कारोबार से जुड़ी लाभदायक जानकारी देते रहेंगे तो उन्हें लोन पर 36 से 44 प्रतिशत तक की सब्सिडी भी मिलेगी।
तब तो मैं जरूर सीखूंगा काम धंधे की एबीसी।
शाबाश।
चलो अपनाएं स्वरोजगार, खेती में हो विकास अपार।
सहकारिता के बल पर विकास के लिए उठे कदम।
जन सहकार की ताकत लेकर आगे बढ़ते जाएं हम।
जन जन ने इस क्रांति में है विश्वास जगाया।
हम सब ने मिलकर विकास का परचम है फहराया।
सहकारिता है अपने विकास की पहचान। नए दौर में सहकारिता ही भारत का अभिमान।
कृषि मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
गांव गांव और शहर शहर में बात चली, राष्ट्रीय बागवानी मिशन की लहर चली.
आसान हुआ अब फल फूल मसाले उगाना,
नर्सरी लगाना और जैविक खेती अपनाना.
अब हुआ तकनीकी प्रशिक्षण पाना आसान.
विपणन के लिए भी है सहायता के प्रावधान।
अधिक जानकारी के लिए जिला बागवानी अधिकारी या राज्य बागवानी निदेशक से संपर्क करें। राष्ट्रीय बागवानी मिशन, जीवन संवारे, खुशियां फैलाए।
आत्मनिर्भर किसान, भारत की शान. उत्पादन में आत्मनिर्भर होने के साथ साथ फसल की कटाई के उपरांत उपज की हानि को रोकने, ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार सृजन करने और बीज से बाजार तक के विजन को मजबूती देने के उद्देश्य से एक वर्ष पूर्व माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने एक महत्वाकांक्षी केंद्रीय योजना एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड की शुरुआत की।
इस आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर से कृषि आधारित उद्योग लगाने में एक बहुत बड़ा बदलाव आएगा और बहुत बड़ी गति आएगी। साथियों, अब हम उस स्थिति की तरफ बढ़ रहे हैं जहां गांव के कृषि उद्योगों से फूड आधारित उत्पाद शहर जाएंगे और यही तो आत्मनिर्भर भारत अभियान का संकल्प है।
एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड से पात्र लाभार्थी गोदामों का निर्माण कर सकते हैं। छटाई या ग्रेडिंग इकाई, पैकिंग हाउस, सप्लाई चेन और कोल्ड चेन जैसी सुविधाएं या फिर प्राथमिक कृषि प्रसंस्करण केंद्र की स्थापना कर सकते हैं। इस योजना के तहत पात्र लाभार्थियों को दो करोड़ रुपए तक के ऋण पर अधिकतम सात वर्ष के लिए ब्याज में तीन प्रतिशत तक की छूट दी जा रही है। ऋण पुनर्भुगतान के लिए छह महीने से दो वर्ष तक मोरेटोरियम की सुविधा भी उपलब्ध है। इस योजना ने अब तक सफलता की कई मिसालें कायम की हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश के लाभार्थी श्री विपिन त्रिपाठी ने एग्रीकल्चर वेस्ट से बायोफ्यूल बनाने का इनोवेटिव प्राइमरी प्रोसेसिंग सेंटर लगाया है।
लोन मिलने की वजह से हम समय पर सारी मशीनों का प्रोक्योरमेंट और सारा सिविल वर्क टाइम पे करवा पाए, जिससे ये प्रोजेक्ट को लगाना संभव हो पाया।
राजस्थान के लाभार्थी श्री यशवर्धन मुंद्रा ने सॉर्टिंग एंड ग्रेडिंग यूनिट लगाकर रोजगार के अवसर पैदा किए हैं। कर्नाटक की महिला उद्यमी श्रीमती ममता वी ने प्राइमरी प्रोसेसिंग सेंटर लगाकर प्रगति की नई राह चुनी है।
ಸಣ್ಣ ಪುಟ್ಟ ಉದ್ಯಮಿಗಳನ್ನ ಮತ್ತಷ್ಟು ಅಗ್ರಿಕಲ್ಚರಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚು ನಾವು ಇನ್ನಷ್ಟು ಸಾಧನೆ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಕಾರಣಕಾರ್ತವಾದಂಥ ಈ ಅಗ್ರಿಕಲ್ಚರಲ್ ಇನ್ವಾಸ್ ಇನ್ಫ್ರಾಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್ ಫಂಡಿಂದ ನಮ್ಮ ಇನ್ನಷ್ಟು ಯೋಜನೆಗಳು ಆಲೋಚನೆ ಆಯೋಚ ಆಯೋಜನೆಗಳು ಉತ್ತಮಗೊಂಡಿದೆ.
राजस्थान के लाभार्थी श्री दिनेश भट्टर ने जीरे की प्रोसेसिंग यूनिट लगाकर आसपास के ग्रामीणों को आत्मनिर्भरता प्रदान की है। महाराष्ट्र के लाभार्थी श्री अनूप कुमार मोहता ने वेयरहाउस बनाकर अन्न भंडारण को सुनिश्चित किया है। आज देश के कोने कोने से किसान, कृषि उद्यमी, किसान उत्पादक संघ, प्राथमिक कृषि सहकारी समितियां, स्वयं सहायता समूह और कृषि उपज मंडियां इस योजना का लाभ उठा रहे हैं।
संदेश के बाद आप मन के फिर से स्वागत है संगवारी हो। अब ये जानिन कि बिना खाए पिए बिना कुछ चीज़ हत बाढ़बे नहीं करे संगी हो, ये बात पक्का है। तो हल्दी बर घलो कुछ न कुछ खातू के जरूरत हमला पड़बेच करही। तो एमा कौन कौन प्रकार के खातू जेकर का का नाम हो सकत है वो जान लेथन, और खातू की जो मात्रा है तेन ला कैसे देना है, छो-, शुरू शुरुआत में कतका कन खातू देना है, बीच में कतका देना है, आखिरी में देना है या कब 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 देना है, ओकर मात्रा का हो सकत है, ये सब ला जानथन। और संगे संग में ये भी बात ला जान लेथन, तुमन जानथव कि खातू बर कहूँ खरपतवार वाला खेत में कहूँ हम उत्पादन करबो तो हमारा आधा खातू और पानी और सबो ला वो खरपतवार मन खा देथे। तो ये एमा जो खरपतवार कहूँ हो जाए तो ओला कैसे दूर करे जाए, ओकर सही विधि का हो सकत है और खरपतवार ला दूर करे के महत्व का है, ये भी जान लेथन।
खाद क्योंकि बहुत ही उत्पादन के लिए या उपज के लिए एक महत्वपूर्ण कारक है, इसलिए जो हल्दी है क्योंकि ये भूमिगत ये इसका जो होता है कंद ये होता है और इसको काफ़ी मात्रा में खाद और उर्वरक की ज़रूरत होती है। तो अगर खाद की बात करें तो पहला तो हमको भूमि की तैयारी के समय ही इसमें 20 से 25 टन प्रति हेक्टेयर की दर से गोबर की खाद, जो कि अच्छी सड़ी हुई गोबर की खाद हमको इसमें उपयोग करना है। और उसके बाद अगर अनुशंसित जो उर्वरक की मात्रा हल्दी की अगर अपन बात करें तो 150 किलो ग्राम प्रति हेक्टेयर नाइट्रोजन, 60 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर फास्फोरस और 100 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर पोटास, ये अनुशंसित मात्रा होती है हल्दी की खेती के लिए। लेकिन किसान भाई अगर टपक सिंचाई का उपयोग कर रहे हैं तो टपक सिंचाई का एक ये लाभ है कि हम जो सिंचाई के लिए पानी हम देते हैं, उसके साथ ही साथ किसान भाई खाद एवं उर्वरक का भी उसमें दे सकते हैं। तो इसके लिए अगर टपक सिंचाई का उपयोग करें किसान भाई तो उसमें जल में घुलनशील जो खाद है वो अलग-अलग ग्रेड में बाज़ार में मिलते हैं। तो वो जैसे हम एक निर्धारण कर लेते हैं किसी फसल के लिए, तो अगर हल्दी की जो फसल है उसके लिए उर्वरक का निर्धारण जो है वो जब बुआई से लेके पंद्रह दिन तक इसमें हमको देना है यूरिया तेरह जीरो पैंतालीस उन्नीस उन्नीस उन्नीस। तो उन्नीस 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 की जो मात्रा है पंद्रह किलोग्राम प्रति एकड़ हमको देना है। आ, दूसरा जो है तेरह जीरो पैंतालीस, इसका हमको सत्रह किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से देना है। और तीसरा जो है यूरिया, इसका हम लोग को इक्कीस किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बुआई से लेके पंद्रह दिन तक देना है। उसके बाद जब पौधा आगे की अवस्था में, वृद्धि की अवस्था में आता है, जो कि पंद्रह से साठ दिन का है जब पौधा, तो हमको उसमें उन्नीस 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 की जो मात्रा है उसको हम लोग को नौ किलोग्राम प्रति एकड़ देना है। और उसके बाद जो है तेरह जीरो पैंतालीस की जो मात्रा है उसको हम लोग को सौ के जी प्रति किलोग्राम के हिसाब से प्रति एकड़ देना है। और तीसरा जो है यूरिया, यूरिया जो है नाइन्टी सेवन या संतानवे किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से हमको देना है। अब आती है बात साठ से एक सौ पैंतीस दिन तक। साठ से एक सौ पैंतीस दिन तक जो है जो उर्वरक की मात्रा होगी वो उन्नीस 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 हमको चार किलोग्राम प्रति एकड़, तेरह जीरो पैंतालीस छियानवे किलोग्राम प्रति एकड़ और पोटाश की मात्रा है सौ किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसका किसान भाई सिंचाई जल के साथ प्रदान कर सकते हैं। खरपतवार जो है खेती किसानी की मुख्य समस्या है किसान भाइयों, तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि हमारे खेत में मुख्य फसल के साथ अगर खरपतवार उग जाते हैं तो वो हमारे मुख्य फसल के लिए जो हम सिंचाई देते हैं, हम खाद देते हैं, उर्वरक देते हैं, वो उसका शोषण कर लेते हैं। तो हमारी मुख्य फसल को जो मात्रा मिलनी चाहिए उसकी जो है आधी मात्रा ही मिल पाती है और साथ ही साथ में इससे उपज में भी कमी देखी जाती है। तो आ, किसान भाई बिल्कुल ध्यान रखें कि जब भी आ, जो है क्षेत्र में या खेत में अपने जो हल्दी की खेती अगर कर रहे हैं तो अगर खरपतवार उगाते हैं तो उसका समय समय पे जो है आ, कम से कम आठ अस्सी से नब्बे दिन बाद बुआई के एक बार उसमें निदाई गुड़ाई करें। उसके बाद सौ दिन के बाद आ, उस जब जब किसान भाइयों को खरपतवार नज़र आए खेत में तो उसकी निंदाई करें। और साथ ही साथ <clears throat> अगर टपक सिंचाई अगर किसान भाई कर रहे हैं, उसके साथ में अगर जो है मल्च का उपयोग करते हैं तो मल्च का दो फायदा है। एक तो वो नमी का संरक्षण करके रखता है पौधे के आसपास, दूसरा खरपतवार से भी बचाता है हमारे फसल को। तो इसीलिए किसान भाई मल्च का भी उपयोग कर सकते हैं, जिसमें ऑर्गेनिक मल्च की अगर बात करें तो उसमें जो है फसल के अवशेष या पैरा वगैरह है उसका उपयोग कर सकते हैं, या इनऑर्गेनिक मल्च के रूप में प्लास्टिक मल्च का भी उपयोग किसान भाई कर सकते हैं। इससे खरपतवार का है काफ़ी हद तक किसान भाइयों को जो है नियंत्रण हो सकता है।
संगी हो, जहाँ जहाँ जीव है, जहाँ जहाँ जीवन है, तिहाँ रोग राई लगे के संभावना रहिबेच करथे। तो ये जो हरदी है, वैसे तो हमारे डॉक्टर साहब के बताए के हिसाब से कि एमा ज़्यादा रोग राई नहीं लगे, लेकिन मान लो कहूँ हरदी में कुछ कहीं रोग राई लगत होही तो ओखर लक्षण का है, हम कैसे पहचानबो कि रोग लग गए है कि के, और ये रोग लगे से कतेक नुकसान हो सकत है, और ये रोग अगर कहूँ लगी गए मान लो तो ओखर उपचार हम का से कर सकत हन, कैसे कर सकत हन, एला जानथन। और ऐसी ऐसी बात ले भी जान लेथन जेकर से करबो तेमा रोग राई कम से कम लगही।
हल्दी जो है एक मतलब बहुत ज़्यादा इसमें कीड़े बीमारी ये सब तो नहीं आते हैं, लेकिन मुख्य कीट की अगर बात करें तो इसमें तना बेधक जो कीट है और प्रकंद बेधक कीट की समस्या देखने को मिलती है। और ये इस कीट का जब आक्रमण या हो जाता है फसल में तो उससे ये जो है नए जो ग्रोथ हो रहे हैं, वृद्धि हो रहे हैं, ऐसे भागों पे, ये ऐसे शाखाओं पे, तने पे ये इसका देखा जाता है आक्रमण। और जब ये कीट का प्रकोप देखा जाए तो किसान भाइयों आपको क्लोरपायरीफॉस नाम की दवा का उपयोग करना है। एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर उसका समय समय पे छिड़काव करें तो इस जो कीट है उससे काफ़ी हद तक राहत मिल सकती है। अगर प्रकंद कीट जो है उसके लिए जब हम बुआई कर रहे हैं उस टाइम पे क्लोरपायरीफॉस नाम की जो दवा है एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से घोल बना के उसका उपयोग करें और उसके बाद जब जो है पौधा बड़ा हो जाता है उस टाइम पे भी इसका स्प्रे करें। तो ये जो है, और साथ ही साथ में थ्रिप्स की जो समस्या देखी जाती है, ये भी चूसक कीट है, तो इसके लिए भी इमीडा आपका क्लोरपायरीफॉस या इमीडा क्लोरप्रिड नाम की जो दवा है उसका एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से घोल बनाकर छिड़काव करें किसान भाई।
अब आथे हरदी के जो कांदा भीतरी में हवय, मांदा भीतरी, तेन ला निकाले के, काबर कि ये हर कांदा रहिथे, एकर जोन फर है तेन जमीन के भुइयां में रहिथे, तो एला खोदे बर, एला निकाले बर कौन कौन बात के सावधानी रखना पड़ी, काबर कि वो नीचे में थोड़ा कच्चा घलो रहिथे, तो एला जान लेथन। और साथे साथ में यहू बात ले जान लेथन कि हरदी के जोन कांदा है तेन ला कतेक ढंग से निकाले जाए, कैसे निकाले जाए, और ओखर बाद फिर ओखर जोन है तेन ला हमार आगे के जोन प्रक्रिया तेन ला शुरू कर सकत हन।
हल्दी की फसल जो है तैयार होने में इसको कम से कम 190 से 250 दिन का वो अलग-अलग किस्म के हिसाब से अलग-अलग समय पे ये जो है तैयार होता है। लेकिन अगर मई जून में अगर किसान भाई बुआई करते हैं तो वो जो है फसल जो है हमारी खुदाई के लिए फरवरी तक तैयार हो जाती है। तो अब आती है खुदाई के बाद, तो इसका सबसे पहले तो हमको देखना है कि हमको पता कैसे चलेगा कि हमारी जो हल्दी है उसका जो है घनकंद तैयार हो गया है और वो हल्दी हमारी खुदाई के लिए तैयार है। तो हल्दी की जो पत्तियां हैं जब वो सूखने लगे तो ये उसका सबसे बड़ा जो है लक्षण है कि हमारा जो घनकंद है वो तैयार हो गया है। अब जब हमारी जो पत्तियां हैं वो सूखने लगे तो सबसे पहले हमको हंसिया से उसकी जो पत्तियां हैं उसको हमको काट के अलग कर देना है और उसके बाद थोड़ी सी हमको नमी बना, बनाना है हमारे खेत में। उसके बाद हम <clears throat> हल से उसको जुताई करके उसके बाद हम उसको इकट्ठा कर सकते हैं और साथ ही साथ में कुदाली की सहायता से भी उसका खुदाई करके हम घनकंद प्राप्त कर सकते हैं हल्दी का।
आज बस अतके अवैया दरी बर एक फिर नवा विषय लेके आपके सेवा में हाजिर होबो। तलघस जम्मो संगवारी मन ला जय जोहार।